तो हमने अब तक क्या देखा, हम लोगों ने देखा maxima मिनिमा के क्वेश्चंस कैसे करते हैं और मिसलिनियस हम लोग कर रहे थे। तो मिसलिनियस का एक अलग से क्वेश्चन हम लोगों ने ले लिया है, क्वेश्चन नंबर 18, जो कि बहुत इंपॉर्टेंट है आपका, ठीक है। तो इस क्वेश्चन को हम लोग देख रहे हैं। Show that the height of cylinder of greatest volume which can be inscribed in a right circular cone of height h and semi-vertical angle alpha is one third that of the cone, ठीक है, and greatest volume of the cylinder is this. तो यहाँ पर दो चीज प्रूफ करनी है, तो, तो पहले प्रूफ की बात मैं यहाँ लिख देता हूँ। टू प्रूफ हमें क्या करना था, तो टू प्रूफ वाली बात मैं यहाँ लिख देता हूँ। टू प्रूफ क्या करना है वो चीज देखो। पहली बात क्या बोली उसने टू प्रूफ में, show that the height of the cylinder, ठीक है ना, show that the height of the cylinder, cylinder की height is one third that of the cone, जिस कोन के अंदर उसको रखा है उसके वन थर्ड। तो हाइट ऑफ द कोन मैं मान लेता हूँ, हाइट ऑफ कोन, चलो मैं ऐसे लिख देता हूँ proper, height of cone is one third height of, sorry, height of cylinder जो है, सिलेंडर की हमें हाइट बतानी है, सिलेंडर हाइट ऑफ जो कि वन थर्ड है हाइट ऑफ कोन, है ना, ये चीज है आपकी। दूसरी चीज क्या प्रूफ करनी है, the greatest volume of cylinder is this. तो सिलेंडर, वॉल्यूम ऑफ सिलेंडर आपको बताना है, वॉल्यूम ऑफ सिलेंडर वो है आपका four by twenty seven pi h cube tan square alpha. तो ये हम लोगों को टू प्रूफ करना है, मतलब तीसरी बात, किसी भी maxima मिनिमा के क्वेश्चन को करने के लिए हम लोग तीन चीज़ों का ध्यान रखते हैं, एक तो गिवन, और एक आपको maxima मिनिमा किसे करना है, और तीसरा टू प्रूफ। तो टू प्रूफ वाली चीज़ मैंने यहाँ लिख दी है, अब मैं गिवन वाली चीज़ें लिख देता हूँ। देखो क्या क्या गिवन है वो देखते हैं। Show that the height of the cylinder, अच्छा सिलेंडर की हाइट हमारे को लेनी है ऑफ ग्रेटेस्ट वॉल्यूम, जिसका वॉल्यूम मैक्सिमम है, तो ग्रेटेस्ट वॉल्यूम में हम यहाँ मैं अंडरलाइन कर देता हूँ, हमें वॉल्यूम मैक्सिमाइज करना है, which can be inscribed in a right circular cone. अच्छा, तो जो सिलेंडर हम लोगों को कंसीडर करा हुआ है वो एक कोन के अंदर डाला है, ठीक है। तो मैं यहाँ कोन को ले लेता हूँ, पहले कोन बना लेता हूँ एक, ठीक है, ये कोन बना दिया मैंने, ये कोन बन गया, और इसके अंदर एक सिलेंडर उसने इंस्क्राइब कर दिया, ये सिलेंडर बना लेते हैं, अच्छा, यहाँ से जरूर देखना आप लोग क्या कि जो रेडियस ऑफ कोन है और जो रेडियस ऑफ सिलेंडर है वो क्या कंसिडर करनी है आपको। Right circular cone of height H, तो कोन की जो हाइट है वो हम लोगों ने स्मॉल एच बता दिया, तो कोन की जो रेडियस होगी वो भी हम स्मॉल आर मान लेते हैं, ठीक है ना, ये चीज़ याद रखो। दूसरा सेमी वर्टिकल एंगल उसने दे दिया अल्फा, तो let radius of cylinder be capital R and height, height of cylinder हम लोग मान लेते हैं कैपिटल एच, ठीक है ना। ये वेरिएबल है दोनों ना, क्योंकि सिलेंडर हमारा वेरिएबल है क्योंकि उसको हम डाल रहे हैं यहाँ पर, है ना, कम ज़्यादा करके, ठीक है। अब सुनो मेरी बात, क्या बोला उसने, इसकी हाइट, इसकी हाइट हमने कैपिटल एच मान ली और इसका रेडियस कैपिटल आर मान लिया हम लोगों ने। मैं थोड़ा सही से लिख देता हूँ इसको, कैपिटल आर मान लिया, ठीक है। अब यहाँ पे हमें रिलेशनशिप लेनी होगी जैसे हम लोग जानते हैं, तो इसको मैं नाम दे देता हूँ ए बी सी, ये डी है और ये ई। तो मैं छोटे वाले ट्राइंगल और बड़े वाले ट्राइंगल को देख लेता हूँ, तो ये हमारा बीपीटी लग जाएगा। By using BPT, by using BPT in triangle which A D E, A D E, ठीक है ना, और ट्राइंगल ए बी सी, ठीक है। तो मैं क्या लिख सकता हूँ यहाँ पर आप लोगों के लिए, तो मैं ए डी बटा में ए बी लिख सकता हूँ, A D divided by A B, D E, ये डी ई है बटे में बी सी, डी ई बटे में बी सी लिख सकता हूँ, और A E divided by A C, A E divided by A C, ये मैं लिख सकता हूँ यहाँ पर। चलो ठीक है, आगे देखते हैं इसको और, ठीक है। अच्छा ए डी, ए डी आप लोगों को क्या दे रखा है, तो इस पूरे में से कैपिटल एच में से, सॉरी स्मॉल एच में से कैपिटल एच आप सब्ट्रैक्ट कर दो, ये वाला एच, तो small H minus capital H divided by A B, A B capital H. अच्छा याद रखना यहाँ पर जो वेरिएबल है आपका एच है, ठीक है ना, capital H. D E, D E आपका कैपिटल आर, ये वेरिएबल आपका, और बी सी वो स्मॉल आर है। बहुत है इसकी, बहुत है यहाँ पर आप लोग गिवन वाली चीज़ है ये सारा आपका, ये गिवन से हम लोग सॉल्व कर रहे हैं, हर चीज़ को हम यहाँ एज अ गिवन मान रहे हैं, ये सारी गिवन चीज़ें थी, तो यहाँ से एच और आर में रिलेशनशिप ले सकते हैं हम लोग, ठीक है। अब हमें मैक्सिमा क्या करना था, ग्रेटेस्ट वॉल्यूम यहाँ लिखा हुआ था, तो वॉल्यूम ऑफ सिलेंडर, इसको हमें क्या करना है, मैक्सिमा, मतलब नेगेटिव ही आएगा डेरिवेटिव करने पर, डबल डेरिवेटिव। तो वॉल्यूम क्या होता है, one by three, sorry cylinder है तो पाई आर स्क्वायर एच। तो यहाँ पर दो वेरिएबल है, एक में कन्वर्ट कर दो, तो यहाँ से मैं, यहाँ से मैं एच की वैल्यू निकाल लेता हूँ, यहाँ से जो गिवन था यहाँ से हम एच की वैल्यू निकाल लेते हैं। तो इसको उधर ले जाओ, तो h minus h is equals to R by R small h, इसको उधर इसको उधर ले जाओ, तो h minus R by R h is equals to capital H. तो ये कैपिटल एच निकाल दिया हम लोगों ने, यहाँ पर रख देते हैं। तो pi capital H is h minus R upon में आर एच, ठीक है, ये हमने ले लिया। अंदर मल्टीप्लाई कर दो इस चीज़ को, तो pi R square h minus pi R cube small r into में h. Differentiate with respect to x, तो इसको सी को मैं यहाँ अंदर लिख देता हूँ, differentiate with respect to capital R, क्योंकि आर का फंक्शन बन गया हमारा वॉल्यूम, वॉल्यूम सिलेंडर जो भी है, ठीक है। तो अब करते जरा, तो d v by d r, तो d v by d r यहाँ करोगे तो pi two pi r h plus minus three pi r square by r h, ठीक है। अब यहाँ से कॉमन ले लो, और फॉर मैक्सिमम मिनिमम हम लोग जानते हैं कैसे लिखेंगे, तो ये आपका आ जाएगा यहाँ से कॉमन, पाई कॉमन आ गया, ठीक है, कैपिटल आर एक बार कॉमन आ ही रहा है, स्मॉल एच भी कॉमन आ ही रहा है, तो आपके पास जो बचेगा वो क्या बचेगा, यहाँ पर टू बचेगा, ठीक है, और यहाँ पर बचेगा थ्री बाय आर एच और कैपिटल आर, ठीक है ना, ये आपका बचेगा यहाँ पर। एच तो हमने कॉमन ले लिया, एच को छोड़ दो यहाँ से, एच हमने कॉमन ले लिया। अच्छा, अब आगे बात करते हैं हम लोग क्या, for maxima minima, for maxima and minima D two V by sorry D V by D R बराबर जीरो, इसको जीरो के बराबर कर दोगे तो आर की वैल्यू एक जीरो आ जाएगी यहाँ से, और एक आर की वैल्यू आ जाएगी क्या, आर की वैल्यू आ जाएगी एक आपकी two R by three is capital R, ठीक है ना, तो आर की दो वैल्यू आ जाएगी, तो ये तो हमें कंसीडर करनी नहीं है, ये आपकी वैल्यू आ जाएगी। फिर हम बोलेंगे again differentiate, again differentiate with respect to R, ठीक है ना, आर के रिस्पेक्ट में दोबारा डेरिवेटिव करोगे आप तो ये d two v by d r two हो जाएगा, तो दोबारा यहाँ डेरिवेटिव कर लो आप, तो ये हो जाएगा टू पाई एच माइनस, इसको कर दोगे तो थ्री टू ज़ा six pi r by r h, ठीक है ना, यहाँ वैल्यू डाल दोगे आप अगर कितनी, d two v by d r two की वैल्यू डाल दोगे टू आर बाई थ्री, तो ये टर्म हो जाएगी आपकी नेगेटिव। आप डाल सकते हैं यहाँ पर, ये टर्म हमेशा बड़ी है इससे, तो यहाँ डालोगे तो आ जाएगा, तो नेगेटिव आ जाएगा, ठीक है। तो मैं बोल सकता हूँ, क्या बोल सकता हूँ, at r is equals to two r by three d two v by d x two, d two v by d r two is less than zero, so volume is maxima. चलो ये बात हमारी प्रूफ हो गई, ठीक है। अब मेन जो प्रूफ करना था हम लोगों को उस पर आते हैं, टू प्रूफ, टू प्रूफ पर आते हैं सबसे पहले हम लोग, ठीक है। तो हम लोगों को h गिवन था, देखो ये रहा आपका ये h था, इस h की वैल्यू मैं यहाँ लिख देता हूँ कि h निकालना है हम लोगों को। तो h क्या हो गया, h minus r by small r h, ये आपका h है। अब ये r की वैल्यू ये वाली हम यहाँ रख देंगे कि r जो हमारा था वो कितना था, टू आर बाई थ्री, यहाँ रख दो। h कॉमन ले लो, वन माइनस आर अपॉन में आर, तो यहाँ निकाल लो वन माइनस आर अपॉन में टू आर, सॉरी गलत लिख दी वैल्यू, ऊपर वाले पे लिखनी है, two r by three divided by r, r से आर कैंसिल, तो ये वन बाई थ्री बच जाएगा, एलसीएम लोगे तो three minus two by three, तो वन बाई थ्री बचा। तो h is equals to one by three times of h, मतलब वो हाइट ऑफ, क्या बोलेंगे यहाँ पर हम लोग, हाइट ऑफ सिलेंडर, ये सिलेंडर की हाइट है, is equals to one third of height of cone, जो हमें प्रूफ करनी थी। एक बात, एक बात हमारी प्रूफ हो गई, ये कोन की हाइट है और ये आपकी सिलेंडर की हाइट है, ये सिलेंडर की हाइट है, ये कोन की हाइट है, तो ये एक बात प्रूफ हो गई। अब दूसरी बात हमें लेनी है वॉल्यूम। वॉल्यूम हमने मैक्सिमम कहाँ सॉल्व कर रखी थी, यहाँ पर सॉल्व कर रखी है। तो volume of cylinder is equals to pi r square h, ठीक है ना, minus pi r cube by r h, ठीक है ना। इसमें से क्या कॉमन आ रहा है पहले वो ले लो, तो पाई कॉमन आ रहा है, ठीक है। आ, मैं एक आर स्क्वायर भी कॉमन ले लेता हूँ, ठीक है, ठीक है। अच्छा आर स्क्वायर कॉमन ले लेता हूँ, तो यहाँ बचेगा क्या आपके पास, चलो उसको देख लेते हैं हम लोग। तो अंदर एक एच भी कॉमन आ रहा है आपके पास, एच कॉमन आ गया, तो यहाँ बचेगा वन और यहाँ बचेगा आर अपॉन में स्मॉल आर, बस ये दो टर्म बची है आपकी। इसको भी सॉल्व करोगे तो मैंने बता ही दिया आप लोगों को क्या, आर स्क्वायर एच, यहाँ पे आर की वैल्यू डाल दो, ये वाली, ये वाली आर की वैल्यू डाल दो, तो टू आर बाई थ्री यहाँ लोगे, डिवाइडेड बाय आर करोगे, कट जाएगा, तो ये वन बाई थ्री बचेगा। तो आपके पास one by three pi r square h आपके पास आ गया, ठीक है। अब हम लोगों को आंसर तो चाहिए था टेन की टर्म में, हमें आंसर क्या चाहिए, हमें आंसर चाहिए ये, ठीक है ना। तो इसमें ढंग से देखो कि कहीं पे भी कैपिटल आर नहीं है, ठीक है, और टेन अल्फा है, तो टेन अल्फा की वैल्यू मैं यहाँ पर पहले निकाल लेता हूँ, इसको मैं इक्वेशन वन बोल देता हूँ, और यहाँ पर निकाल देता हूँ टेन अल्फा। टेन अल्फा क्या होगा, तो टेन अल्फा होता है परपेंडिकुलर अपॉन में बेस, परपेंडिकुलर अपॉन में बेस होता है आपका टेन थीटा, ठीक है। यहाँ पर आता हूँ मैं अल्फा पर, तो ये आपका जरा फिगर पे आ जाओ, तो ये आपका देखो ये अल्फा है आपके पास, ठीक है ना, इसके सामने वाला परपेंडिकुलर, ठीक है, एक तो ये परपेंडिकुलर होगा और एक ये परपेंडिकुलर होगा, तो ये तो स्मॉल आर है, ठीक है। अच्छा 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 ठीक है, तो स्मॉल आर है आपका और ये स्मॉल एच है, यहाँ पर आपको स्मॉल एच की रिक्वायरमेंट थी, तो टेन अल्फा का क्या फार्मूला हो जाएगा, स्मॉल आर अपॉन में स्मॉल एच। चलो यहाँ पर देख लेते हैं, तो स्मॉल आर परपेंडिकुलर अपॉन में स्मॉल एच, तो स्मॉल आर की वैल्यू यहाँ सर आपके आ जाएगी ये टेन अल्फा, तो स्मॉल आर बराबर हो जाएगा H times of tan alpha, ये आपका आ गया, ठीक है। अब हम लेते हैं इक्वेशन वन को, तो वॉल्यूम आपके पास क्या थी, one by three, one by three, ढंग से देखना है यहाँ पर, one by three pi R square H, ये था आपके पास, ठीक है। मैं इसको और अच्छे से देख लेता हूँ। कैपिटल आर की वैल्यू हम लोगों को पता ही है, हम लोगों ने निकाल ली ये रही, ये आपकी कैपिटल आर की वैल्यू थी टू बाई थ्री छोटा आर का स्क्वायर एच, ठीक है। अब यहाँ पर हम लोग ले लेते हैं one by three pi, two का स्क्वायर इज फोर, थ्री का स्क्वायर इज नाइन, आर का स्क्वायर एच। अब आर की वैल्यू ये वाली, ये यहाँ आप डाल दो, तो वॉल्यूम आपकी क्या आ जाएगी, वॉल्यूम आपकी क्या आ जाएगी, one by three pi, four by, चलो पूरा ही लिख दो इसको, फोर ये हो गया ऊपर, four by twenty seven pi, और आर की वैल्यू है आपकी एच टेन अल्फा और इंटू एच का होल स्क्वायर। चलो तो four by twenty seven pi H cube tan square alpha, तो ये आपका आंसर आ जाएगा जो हमें चाहिए था, वॉल्यूम ऑफ सिलेंडर। तो volume of cylinder is this, तो ये हमारा हैंस प्रूफ हो गया, इसलिए बहुत अच्छा क्वेश्चन है, काफ़ी बड़ा भी है, तो अच्छे से देख लेना आप। तो हम अगला क्वेश्चन देख रहे हैं, क्वेश्चन नंबर 24। जैसे अभी 18 देखा बहुत ही अच्छा है, उससे अच्छा क्वेश्चन आपका ये भी एक बहुत अच्छा क्वेश्चन है, एग्जाम में आया हुआ है काफ़ी बार। तो जरा देखते हैं इस पर भी क्या लिखा है। द पॉइंट ऑन द कर्व, इस कर्व पर एक पॉइंट है where the normal to the curve makes equal intercept on the axis, ठीक है ना। तो अब देखो क्या बोला उसने कि भाई मैं एक कर्व बना लेता हूँ, ऐसे रफ बना रहा हूँ फिगर, ये याद रखना कि रफ फिगर है सारी। तो ऐसे मैंने एक रफ फिगर बना ली इसकी, ये लो, ठीक है। अच्छा तो अब इस पर मैंने टेंजेंट ड्रॉ करा, थोड़ी सी सही बना लेता हूँ मैं। ये आपका नॉर्मल है एक हिसाब से, तो कर्व आप ऐसे मान लो कि जो ये कर्व है वो ऐसे है, और इस पॉइंट पर ये मैंने बना दिया टेंजेंट, ये है आपका टेंजेंट। और सॉरी इसको थोड़ा सा और सही से बना देता हूँ मैं, ठीक है ना, ज़रा समझना इस चीज़ को। ये आपका नॉर्मल है जो इक्वल इंटरसेप्ट बना रही है एक्सिस पे, ऐसे भी बना सकती है, नॉर्मल है ये आपका ना, और ऐसे भी बना सकता है, ठीक है ना। इसके हिसाब से एंगल आपका 135 और इसके हिसाब से एंगल आपका 45, ठीक है। ये आपकी नॉर्मल है दोनों ना। अगर आप इसका अगर ग्राफ बनाते हो तो मान लो ऐसा ग्राफ होगा इसका, और ये टेंजेंट हो गई आपकी, ये टेंजेंट हो गई और ये नॉर्मल हो गई, ठीक है ना। इसी से 90 पे ऐसे इसका भी बना लो एक ऐसे रफ फिगर, ये टेंजेंट हो गई, ये नॉर्मल हो गई। तो slope of tangent, slope of tangent नहीं, स्लोप ऑफ नॉर्मल, नॉर्मल बना रहा है तो नॉर्मल का स्लोप लिखोगे हम M N. Slope of normal is plus minus one, क्योंकि इक्वल इंटरसेप्ट बना रहा है तो या तो टेन फोर्टी फाइव हो गया, टेन वन थर्टी फाइव होगा, तो दोनों को आप सॉल्व करोगे तो इससे माइनस वन आएगा, इससे वन आ जाएगा, तो ये आपका स्लोप कहलाएगा, ठीक है। ये स्लोप हो गया, ठीक है। तो स्लोप ऑफ टेंजेंट क्या होगा, इसी को पलट के माइनस कर दोगे आप, तो slope of tangent, slope of tangent आपका हो जाएगा वन अपॉन में स्लोप ऑफ नॉर्मल, ठीक है, स्लोप ऑफ नॉर्मल माइनस में, तो इसी को सॉल्व करोगे तो क्या हो जाएगा आपका माइनस प्लस वन हो जाएगा, यही वैल्यू यहाँ रखोगे तो उल्टी हो जाएगी, ठीक है। चलो अब हम लोगों को क्या बोला है क्वेश्चन में, the points on the curve, इस कर्व पर हम लोगों को पॉइंट डिस्कस करने थे, हम लोगों ने स्लोप ऑफ टेंजेंट निकाल लिया, अब हम इजीली कर सकते हैं। तो हम कर्व की बात करते हैं पहले। तो nine y square is equals to x cube, और ये पॉइंट हम मान लेते हैं क्या आपका x one y one, this is the point here. तो यस, डेरिवेटिव करते हैं इसका, differentiate with respect to x, ठीक है। तो ये आपका क्या हो जाएगा nine into two eighteen y d y by d x is equals to yes three x square. तो d y by d x three x square by eighteen y, इसको इससे काट दो, सिक्स हो जाएगा। तो d y by d x मतलब slope of tangent, tangent is equals to m t is equals to dy by dx at this point, at a point x1 y1। तो क्या हो जाएगा आपका x1 का square divided by six y one, ठीक है। तो हम लोग इक्वेशन वन बोल देते हैं इसको और इसको बोल देते हैं इक्वेशन टू। तो from equation one and two, from one and two, this one और एंड दिस टू, इससे अगर मैं देखूंगा तो एक बार वन के बराबर हो जाएगा आपका, ये मैं नाइन बना देता हूँ, प्लस वन के बराबर आपका स्लोप हो जाएगा, तो एक्स वन का स्क्वायर अपॉन में सिक्स वाई वन, और एक बार आपका क्या हो जाएगा माइनस वन के बराबर हो जाएगा सेम टर्म, ठीक है। तो ये आपके पास दो इक्वेशन आ जाएगी ऐसे, ठीक है। अच्छा, इसको उधर ले जाता हूँ तो six y one is equal to x one का स्क्वायर, इसको उधर ले जाता हूँ तो six y one माइनस का is equals to x one का स्क्वायर, ठीक है। अब यही पॉइंट जो है आपका, यही पॉइंट इस कर्व पर भी लाई करता है, तो कर्व आपकी क्या है, कर्व है आपकी nine y square is equals to x cube. तो यहाँ पर एक और इक्वेशन मैं पुट कर सकता हूँ, नाइन वाई वन का square is equals to x one का क्यूब, और यहाँ से भी मैं ले सकता हूँ नाइन वाई वन का square is equals to x one का क्यूब। ऐसे हम लोग ये कर सकते हैं, ठीक है, ठीक है, ये चीज़ समझ में आ गई। अब इन दोनों को आप सॉल्व कर लो, इन दोनों को आप ऐसे डिवाइड कर दो, मैं डिवाइड कर देता हूँ यहाँ पर, तो दोनों को डिवाइड करोगे तो क्या आ जाएगा, हम्म, ऐसा करो यहाँ से वाई वन की वैल्यू निकाल लो और यहाँ रख दो, तो यहाँ से वाई वन की वैल्यू निकालोगे आप तो आ जाएगा एक्स वन का स्क्वायर बाय सिक्स, यहाँ रख दिया नाइन एक्स वन का स्क्वायर बाय सिक्स का whole square is equals to cube x one का क्यूब, ठीक है। अच्छा, तो अब यहाँ से देखो, इसको तो ले जाता हूँ मैं एक्स वन क्यूब भी, तो ये आपका आ जाएगा नाइन इंटू एक्स वन का four divided by thirty six minus x one का क्यूब, ठीक है। अब इसी में कॉमन ले लो आप, इधर कर देता हूँ मैं, इधर जगह है, तो कितना आ जाएगा, ये तो इससे कट गया, नाइन फोर ज़ा थर्टी सिक्स, ठीक है। अच्छा, इसमें से एक्स वन कॉमन ले लो, एक्स वन का क्यूब आपका कॉमन आ जाएगा, बचेगा क्या, x one by four minus one is equals to zero, ये आ जाएगा आपका। और यहाँ से निकालोगे तो एक्स वन की वैल्यू एक जीरो आएगी और एक एक्स वन की वैल्यू आ जाएगी फोर, तो ये दो वैल्यू आ जाएगी यहाँ से एक्स वन की, ये वैल्यू आएगी आपकी, ठीक है ना। इतना समझ में आ गया, ठीक है। अब आ जाते हैं हम लोग, ये इतना समझ में आ गया। अब आ जाते हैं हम लोग इस तरफ, इसको सॉल्व करते हैं, ठीक है। और इसको देखोगे तो यहाँ से भी आप वाई वन की वैल्यू निकालो तो वाई वन की वैल्यू कितनी आती है, यहाँ से भी सेम ही रहेगा, मतलब ये ना सेम ही वैल्यू आ जाएगी क्योंकि इसका स्क्वायर है यहाँ पर, तो सेम वही वैल्यू आएगी। तो आपके पास एक्स वन की वैल्यू एक तो ज़ीरो आ गई और एक एक्स वन की वैल्यू आपके पास आ गई चार, सेम यही वैल्यू आएगी, आप पुट करके देख लेना, सेम ही रहेगा, कोई दिक्कत नहीं आएगी इसमें, ठीक है। तो एक्स वन की ज़ीरो आ गई तो वाई वन की वैल्यू क्या होगी, तो nine y one is equals to x nine y one का स्क्वायर, यही पॉइंट मैं यही लाइन ले रहा हूँ, is equals to x one का क्यूब, तो नाइन वाई वन का square is equals to zero का क्यूब, तो पॉइंट हमने ये डाल दिया, तो वाई वन भी आपका क्या आ गया ज़ीरो, चलो ठीक है, वाई वन आपका ज़ीरो आ गया। अच्छा, अब क्या आ जाएगा, एक और देखते हैं, एक्स वन फोर है आपके पास, तो वाई वन कितना आता है वो देख लेते हैं। तो नाइन वाई वन का square is equals to x one का क्यूब, ये फोर डाल देंगे यहाँ पर, तो नाइन वाई वन का square is equals to x one is four का क्यूब, तो आपके पास इसका आंसर आएगा वाई वन का square is equals to four है ना, फोर आया है आपका डिवाइडेड बाय नाइन, ठीक है, का क्यूब है आपका, है ना। तो अब इसको सॉल्व करेंगे तो हमारे पास कितना आएगा, तो इसको और अच्छे से देख लो, नाइन वाई वन, तो ये आपका आएगा फोर फोर सिक्सटी फोर आ जाएगा ये आपका। तो वाई वन का square is equal to sixty four divided by nine, तो वाई वन बराबर आ जाएगा प्लस माइनस अंडर रूट में सिक्सटी फोर बाय नाइन, तो वाई वन आ जाएगा plus minus eight by three. तो पॉइंट्स इज, पॉइंट इज, एक पॉइंट आपका है फोर, देखो एक पॉइंट आपका आ रहा है जीरो कॉमा जीरो, क्या आ रहा है आपका पॉइंट जीरो कॉमा जीरो। अभी देखते हैं इसको ये ट्रू है गलत है, इससे आपका जीरो कॉमा जीरो और एक आ रहा है आपका four comma plus minus eight by three, ये आ रहा है, ठीक है, ये पॉइंट आ रहा है आपका, ठीक है। ये चीज़ देखो, अब ढंग से देखो इसमें, अ, अगर मैं बात करूं इक्वेशन की टेन नॉर्मल की, अगर मैं नॉर्मल की बात करूंगा यहाँ पर, इक्वेशन ऑफ नॉर्मल की अगर मैं बात करूंगा यहाँ, तो यस, इक्वेशन ऑफ नॉर्मल, अगर ये आप स्लोप भी ले लोगे, अगर यहाँ स्लोप है ये आपका, और इसके बाद ये स्लोप की वैल्यू यहाँ पर अगर मैं जीरो जीरो पुट करता हूँ, यहाँ जीरो जीरो पुट करता हूँ तो ये नॉट डिफाइंड से आ रहा है, तो टेंजेंट का स्लोप एग्जिस्ट ही नहीं कर पाएगा इस पॉइंट पर, स्लोप इज नॉट एग्जिस्ट, इसलिए ये पॉइंट मैं यहाँ पर कंसीडर ही नहीं करता। तो मेरे पास ये पॉइंट आ जाएगा, यहाँ पर आप ये वैल्यू डालोगे तो आपका या तो प्लस वन आएगा या माइनस वन आएगा, इस वैल्यू से आप चेक करके देख सकते हो, ठीक है ना। तो ऐसे आप इसको कर लोगे। हम्म, तो ये आपका आंसर होगा, तो यही आपका आंसर है इसमें। तो आपका कौन सा ऑप्शन आंसर हो जाएगा, ये four comma plus minus eight, A option answer आ जाएगा। तो ये आपका आंसर है इस क्वेश्चन का, ठीक है, थैंक यू।